Hi friends, welcome to our channel. I am Shripad Naik and you are watching Electrical Academy. तो देखो, आज हम डील करने वाले हैं signal and system को। आज से हम शुरू करने जा रहे हैं और signal and system की डिमांड बहुत थी हमारे चैनल में। तो मैं श्रीपाद नाइक स्वागत करता हूँ आपका electrical academy यूट्यूब चैनल पे। signal and system आज हम डील करने वाले हैं और आज से कंटिन्यू आपको वीडियो मिलती रहेगी signal and system की। जब भी मुझे टाइम मिलता रहेगा signal and system की वीडियोस मैं शूट करता जाऊंगा for your curricular academics, engineering के लिए, गेट के लिए, कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए। ये signal and system का पूरा जो प्लेलिस्ट मैं आपको प्रोवाइड करूंगा वो काम में आएगा, ठीक है। तो signal and system मैं अभी शुरू करने जा रहा हूँ डिमांड पे आपके, ठीक है। तो डील करते हैं signal and system. और देखो, नेटवर्क का जो हमारा चल रहा है basics of AC, fundamentals of AC जो हमारा शुरू है वो शुरू रहेगा। उसका भी, अ, साइड बाय साइड में प्लेलिस्ट पे वीडियो अपलोड करता जाऊंगा, लेकिन ज़्यादा फोकस अभी signal and system पे रहेगा, ठीक है। तो signal and system हम अभी स्टार्ट करने जा रहे हैं, ठीक है। तो देखो, signal and system की अगर मैं बात करूं तो दो वर्ड्स आपको दिखाई देते, first is signal and second one is system, बराबर है। तो सिग्नल सिस्टम में आप जब डील करते हैं तो आपके पास कोई अगर एक सिस्टम है, मान लो एक एग्जांपल की अगर मैं बात करूं, अभी मैं जो बोल रहा हूं तो वो आपको सुनाई दे रहा है, बराबर है। तो एक सेंडर है, एक रिसीवर है। सेंडर आपका कोई इंफॉर्मेशन भेज रहा है और रिसीवर वो इंफॉर्मेशन रिसीव कर रहा है, बराबर है। तो सेंडर ने इंफॉर्मेशन भेजी, वो आपकी तरफ आई और आपने रिसीव की, वो इतना आसान नहीं है। मान लो आप कोई टेलीफोन पे बात कर रहे, मोबाइल पे बात कर रहे, तो आपने जो इंफॉर्मेशन भेजी वो दूसरा कहीं, आप अगर पूना में है, वो मुंबई में है, कहीं पे भी है, वो आपकी इंफॉर्मेशन रिसीव कर रहा है। आपका स्पीच सिग्नल जो आप उसे भेज रहे हो वही स्पीच सिग्नल वो उसके पास रिसीव कर रहा है। क्या वो इतना आसान है? बिल्कुल नहीं है। इसके लिए आपको मॉड्यूलेटर लगेगा, एम्पलीफायर लगेगा, फिर एम्पलीफायर फिर से लगेगा, डीमॉड्यूलेटर रहेगा, ठीक है, और फिर वो इंफॉर्मेशन उसके पास जाएगा, बराबर है। क्योंकि वायरलेस ट्रांसमिशन है ये, वायरलेसली आप भेज रहे हो और उसके पास वो आ रहा है, बराबर है। तो signal and system का अभी रोल क्या है वो मैं अभी आपको बताता हूँ। तो मान लो मैंने कोई स्पीच सिग्नल भेजा, वो पहले जाएगा आपके ट्रांसड्यूसर पे, बराबर है। ट्रांसड्यूसर उसे कन्वर्ट करेगा इलेक्ट्रिकल सिग्नल पे, फिर वो जाएगा मॉड्यूलेटर पे। मॉड्यूलेटर क्या करेगा, कैरियर सिग्नल और ये जो स्पीच सिग्नल होगा आपका वो मिक्स कर देगा और एम्पलीफायर को भेजेगा, बराबर है। एम्पलीफायर उसकी पावर बढ़ा के फिर एक एंटीना को जाएगा, बराबर, और दूसरा जो एंटीना उसके पास रहेगा वो वो पावर रिसीव करेगा। फिर डीमॉड्यूलेटर का रोल आएगा, ठीक है। डीमॉड्यूलेटर फिर वो कैरियर आपका जो सिग्नल है और जो आपने भेजा वो सिग्नल जो मिक्स है वो सेपरेट करेगा और जो स्पीच सिग्नल है वो ट्रांसड्यूसर पे आएगा। वो पहले इलेक्ट्रिकल सिग्नल ही स्पीच सिग्नल से कन्वर्ट हुआ है तो ट्रांसड्यूसर पे अभी इलेक्ट्रिकल सिग्नल आएगा और फिर ट्रांसड्यूसर फिर से वो इलेक्ट्रिकल सिग्नल को स्पीच सिग्नल में कन्वर्ट करेगा, तब उस व्यक्ति को आपकी आवाज़ सुनाई देगी। इतना आसान नहीं है, ठीक है। तो ये जो सब कुछ हम बनाते हैं तो ये सारी सिस्टम्स है जो भी मैंने आपको अभी बोला, ट्रांसड्यूसर होगा, मॉड्यूलेटर होगा। आपको अगर ये जो भी मैंने एग्जांपल दिया ये पूरा डिटेल में समझ में आया भी नहीं होगा तो भी चलेगा, सिर्फ आप ध्यान दो, ये इंपॉर्टेंट नहीं है आपके लिए, ठीक है। तो सिस्टम जो है, तो सिस्टम कोई भी हो सकती है, आपका मॉड्यूलेटर एक सिस्टम है, एम्पलीफायर एक सिस्टम है। तो सिस्टम ये आपकी है, इसको आप इंफॉर्मेशन दे रहे हो, इनपुट दे रहे हो और उससे आउटपुट आप रिसीव कर रहे हो, बराबर है। कोई सिस्टम से इनपुट आप उसको दे रहे हो और वो आउटपुट आपको दे रहा है, बराबर है। तो सिग्नल का फिर क्या रोल है, तो सिग्नल किसके लिए आपको लग रहा है, तो ये सिस्टम जो है, जो मैं आपको बता रहा हूँ सिस्टम, तो कोई भी सिस्टम का एनालिसिस हमें करना है, उसका रिस्पॉन्स हमें अगर फाइंड आउट करना है तो उसके लिए हमें सिग्नल की ज़रूरत पड़ने वाली है, बराबर है। कोई भी सिस्टम का रिस्पॉन्स फाइंड आउट करने के लिए हमें सिग्नल की ज़रूरत पड़ने वाली है। हमें इनपुट सिग्नल कोई भेजना होगा और उस सिस्टम के कैरेक्टरिस्टिक्स के अनुसार हमें आउटपुट पे कोई सिग्नल मिलेगा। तो सिग्नल हमें किसके लिए लगेगा कि हमारा रिस्पॉन्स, सिस्टम से रिस्पॉन्स हमें फाइंड आउट करना है, इसीलिए हमें ये signal and system से डील करना है, ठीक है। तो अगर सिग्नल के डेफिनेशन की अगर मैं बात करूँ तो हम क्या दे सकते हैं सिग्नल की डेफिनेशन। तो सिग्नल की डेफिनेशन अगर मुझे देनी है तो मैं यह दे सकता हूँ कि signal is a quantity having associated information with it, बराबर है। सिग्नल एक, एक ऐसी क्वांटिटी है जिसके साथ कुछ ना कुछ इंफॉर्मेशन जुड़ी हुई होती है, बराबर है। तो वो इंफॉर्मेशन सिग्नल पास करेगा, बराबर है। तो सिग्नल ये आपका किसी टाइम का फंक्शन है, ये तो हम कह सकते हैं। signal and system के लिए ये आपकी डेफिनेशन वैलिड है कि signal is not only the function of time. ये फंक्शन है ही टाइम का, वो तो है ही, सिग्नल सिस्टम के लिए हम बोल सकते, लेकिन सिर्फ वो टाइम का फंक्शन नहीं है, it is also a function of coordinates, ऐसा भी हम कह सकते। वो कैसे, वो मैं पहले आपको बताता हूँ। उसके पहले आप ये डेफिनेशन सिग्नल की जो जनरल डेफिनेशन है वो आप लिख लो। सिग्नल की अगर डेफिनेशन की अगर मैं बात करूं तो आप क्या दे सकते हैं सिग्नल की definition? Signal is a quantity, signal is a quantity having, having associated information with it, having associated information with it, having associated information with it. ठीक है, ये आप डेफिनेशन दे सकते हैं। और अगर दूसरी डेफिनेशन में बोलूँ तो सिग्नल के लिए और एक डेफिनेशन है, signal is a quantity, signal is a quantity, signal is a quantity which depends on, which depends on, which depends on two or more independent variables, two or more independent variables. कौन से भी वेरिएबल्स पे वो डिपेंड रह सकती है। Signal and system particular subject की अगर बात करें तो वो टाइम पे डिपेंडेंट है, हमें पता है। सिग्नल ये एक ऐसी क्वांटिटी है जो फंक्शन है टाइम का। ऐसे signal and system के रिस्पेक्ट में मैं बोला तो वो ठीक रहेगा, लेकिन जनरली अगर बोला तो किसी भी टू और मोर इंडिपेंडेंट वेरिएबल्स पे हमारा सिग्नल डिपेंड रहता है। फॉर एग्जाम्पल मैं बात करूं, किसी वीडियो को आप देख रहे हो, वीडियो आपके सामने कोई प्ले हो रहा है, उसमें जो भी आपके पिक्सल्स रहते हैं वीडियो में, तो कहीं पे आपको एक आदमी दिखाई दे रहा है, कहीं पे आपको, अ, एक ट्री दिखाई दे रही है, तो ट्री ग्रीन इन कलर है, तो ग्रीन कलर है तो उस करस्पॉन्डिंग पिक्सल में आपका, मतलब उस करस्पॉन्डिंग जहां आपको ट्री दिखाई दे रहा है उसका पिक्सल अलग होगा, आपको आदमी दिखाई दे रहा है व्हाइट शर्ट में उसका पिक्सल अलग होगा। तो हर एक कोऑर्डिनेट्स पे आपका पिक्सल अलग-अलग है। तो इन that case हम ये भी कह सकते हैं कि signal is a quantity which depends on time and coordinates, मतलब signal is a function of time also and also as well as coordinates, coordinates पे भी वो डिपेंड करता है। ठीक है, तो सिग्नल की जनरल डेफिनेशन अगर मुझे देनी है तो मैं दे सकता हूं signal is not only the function of time, signal is not only the function of time, function of time, but it also, but it also the function of coordinates, क्योंकि हर एक कोऑर्डिनेट्स पे अलग-अलग पिक्सल्स आपकी रहेगी और उसके हिसाब से आपका सिग्नल वैरी होगा। जो मैंने आपको अभी वीडियो शूटिंग का एग्जांपल दिया, वीडियो जो आपके सामने प्ले हो रहा है, बराबर है। तो signal is not only the function of time but it also the function of coordinates. ठीक है, तो ऐसे हम डील कर सकते हैं। तो सिग्नल की ये जनरल डेफिनेशन आपको यहाँ दिखाई दे रही है, उसमें से आप कुछ भी दे सकते। तो हर तरफ आपके जो भी सिग्नल रहते, तो सिग्नल का एग्जाम्पल अगर मैं देना चाहूँ तो मैं दे सकता हूँ फर्स्ट इलेक्ट्रिकल सिग्नल, क्योंकि हम डील तो इलेक्ट्रिकल सिग्नल से ही करने वाले अभी इस टॉपिक पे signal and system सब्जेक्ट में। तो इलेक्ट्रिकल सिग्नल फॉर एग्जांपल आप हमेशा नेटवर्क में, मशीन में V of T, I of T लिखते हो, बराबर है। उसमें क्या है, ये जो वोल्टेज है ये आपका डिपेंडेंट वेरिएबल है, बराबर है, और ये जो टाइम है ये आपका इंडिपेंडेंट वेरिएबल है, बराबर है। तो ये वोल्टेज आपका टाइम पे डिपेंड कर रहा है और टाइम के रिस्पेक्ट में वोल्टेज आपका वेरी कर रहा है, इसलिए आप V of T लिखते हो। I of T करंट के लिए भी वैसा ही लिखते हो। तो ये भी आपका एक सिग्नल है, इलेक्ट्रिकल सिग्नल जो चेंज कर रहा है किसी इंडिपेंडेंट वेरिएबल के साथ, ठीक है। तो ये भी आपका एक सिग्नल है, बराबर है। अभी और अगर मैं बात करूं तो होगा आपका वीडियो सिग्नल, बराबर है। तो वीडियो सिग्नल का आपका जो रेंज रहता है वो जीरो टू फाइव मेगा हर्ट्ज तक जा सकता है जनरली। ऑडियो सिग्नल रहेगा, स्पीच सिग्नल रहेगा, डेटा सिग्नल रहेगा, कुछ भी आप कह सकते हैं। तो ये सारे आपके सिग्नल्स ही है और इस सिग्नल्स को आपको एनालाइज करना है, सिस्टम का रिस्पॉन्स आपको फाइंड आउट करना है। तो ये सिग्नल्स की आपको मदद करेगी, ये सिग्नल जो भी रहेंगे वो आपको मदद करेंगे और ये जो सिग्नल्स रहेंगे जो सिस्टम के रिस्पॉन्स के लिए आपको मदद करेंगे, तो, तो ये आपको सिस्टम का रिस्पॉन्स फाइंड आउट करना है। ये सिग्नल्स अप्लाई करके इनपुट और आउटपुट सिस्टम का आप ढूंढेंगे और उसको एनालाइज करेंगे। तो ये जो सिस्टम का रिस्पॉन्स आपको निकालना है उसके लिए आपको अलग-अलग टूल्स आगे लगेंगी, जिसका ही ये पूरा आपका सब्जेक्ट जुड़ा रहेगा। अलग-अलग टूल्स आपकी रहेंगी, फोरियर सीरीज रहेगा, फोरियर ट्रांसफॉर्म रहेगा, लैप्लास ट्रांसफॉर्म रहेगा, जेड ट्रांसफॉर्म रहेगा। जो भी आपकी ट्रांसफॉर्म मेथड्स रहेंगी जो आगे मैं आपको पढ़ाऊंगा वो सारी आपका सिस्टम का रिस्पॉन्स फाइंड आउट करने के लिए ही लगने वाली है, ठीक है। तो इतना आप ध्यान रखो। तो आपको उम्मीद करता हूँ signal and system का पूरा इंट्रोडक्शन अच्छे से समझ में आ गया होगा। अभी मिलते हैं अगले वाले एपिसोड में, बेसिक से जाएंगे एडवांस लेवल तक, ठीक है। तो मिलते हैं अगले वाले एपिसोड में, तब तक के लिए good bye and thank you very much.